नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लोग क्रंची उतप्पा बनाएंगे। तो आज हम लोग रवा का उतप्पा बनाएंगे। तो ये देखिए, ये मैंने दही दही लिया है, दही की छाछ बना ली है। इसमें हम लोग अभी रवा डालेंगे। तो देखो, रवा का उतप्पा बना रहे हैं, जो क्रंची बनता है, अच्छा बनता है, तो बच्चे भी बड़ी टेस्टी से खाते हैं। तो रवा डाला है मैंने, अच्छे से उसको हिला लिया है। अभी हम लोग इसमें हरा पत्ता, हरा प्याज डालेंगे, पत्ता वाला। तो देखो, अभी मैं इसमें हरा पत्ता डाल रही हूँ। तो ये हरा प्याज है ना, खाने में बड़ा ही टेस्टी होता है। तो हरा प्याज, अभी मैं इसमें कड़ी पत्ता कटा हुआ और कटी हुई ये मिर्ची डाल रही हूँ, ताकि थोड़ा हल्का सा तीखापन रहेगा तो अच्छा लगेगा खाने में। और मैं अभी इसमें टमाटर डाल रही हूँ। ये देखिए, टमाटर के बाद एक छोटी शिमला मिर्च डाल रही हूँ। तो क्या शिमला मिर्च भी खाने में बड़ी टेस्टी लगती है। तो अभी ये सब डाल दिया है मैंने। तो इसको अभी हम लोग अच्छे से हिलाएंगे। तो मिश्रण को हिला रहे हैं अभी हम लोग अच्छे से। तो ये देखिए, इसको हिलाते रहिए। क्या रवा है ना, तो रवा पानी सोखता है। तो इसको दस मिनट तक हम लोग रखेंगे तो अच्छा लगेगा। इसमें अभी मैं धनिया डाल रही हूँ, धनिया डाला है। देखो, अभी हम लोग इसमें थोड़ा खट्टा, थोड़ा जिसको ज़्यादा खट्टा पसंद है वो नींबू डाले, जिसको नहीं पसंद है नहीं डाले। तो मेरे को तो मैं इसमें थोड़ा खट्टा ज़्यादा लाने के लिए, थोड़ा खट्टापन के लिए नींबू डाल रही हूँ। ये देखो, नींबू डाल के मैं इसको अच्छे से हिलाऊँगी। हिलाने के बाद हम लोग अभी इसमें नमक डालेंगे। तो ये देखिए, मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ। नमक डाल के हम लोग फिर से इसको अच्छे से हिलाएंगे। ये देखिए, हिलाने के बाद हम लोग थोड़ा सा इसमें, अभी हम लोग इसमें है ना, थोड़ा सा हम लोग इसमें तिल डालेंगे। तिल क्या खाने में बड़े टेस्टी होते हैं और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप एक बार बना के देखिएगा, घर पे बच्चों को खिलाइएगा, आप भी खाइएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखो, हमारा मिश्रण तैयार हो गया है। तो अभी हम लोग इसमें थोड़ा सा बेसन डालेंगे तो इसका टेस्ट थोड़ा अलग आएगा, जो खाने में बड़ा ही टेस्टी लगेगा। आप एक बार ज़रूर बनाइएगा। देखो, हम लोग ने बेसन डाला है, इसको अच्छे से अभी मैं इसको हिला रही हूँ। ये देखो, हमारा घोल बन के तैयार हो गया है, एकदम मिक्स हो गया है। मैं अभी तो देखो, हम लोग तवा ले रहे हैं, उसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगाएंगे। तो अभी मैं इसके ऊपर घोल डाल रही हूँ, उतप्पा बना रही हूँ। तो ये देखिए, मैंने इसके ऊपर घोल ले लिया है अच्छे से। अभी इसको अच्छे से फैला लूँगी। ये देखिए, इसको आप अपने हिसाब से बनाइए, गोल बनाइए, त्रिकोण बनाइए, आपकी मर्जी है, कैसे भी बनाइए। ये देखिए, मैंने इसको गोल बनाया है। अभी मैं इसके ऊपर हल्का सा तीखा मिर्ची डालूँगी, तो दिखने में भी अच्छा लगेगा, खाने में भी अच्छा लगेगा। तो देखिए, ये मैंने अभी डाला और इस पर अभी मैं थोड़ा सा तिल डालूँगी ऊपर से, जो वो, वो खाने में क्रंची लगेगा, अच्छा लगेगा। तो आप खाइएगा, एक बार ज़रूर बनाइएगा और प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूले। तो देखिए, ये ऊपर से मैंने थोड़ा सा तेल डाला है। तो देखो, हमारा उतप्पा अच्छे से तैयार हो रहा है। अभी मैं इसको नीचे से अच्छे से सिक गया है तो अभी इसको पलटना है, हम अभी इसको पलटेंगे। तो ये देखिए अभी हम लोग इसको पलट रहे हैं। <coughs> इसको पलट दिया है मैंने अभी। ये देखो नीचे से भी इसको हम लोग को पलटना है, नीचे से सिक जाएगा तो पलट लेंगे। ये देखो दोनों तरफ से सिक गया है, मैंने इसको पलट लिया है। तो देखिए ये हमारा उतप्पा तैयार हो गया है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद।